हेलो गाईज, हाओ आर यू, वेल्कम बेक तो माई योट्यूब चैनल, तोड़े आएम गोईँ टो टेल यू अबाउट सिंपल पास्टेंस और पास्ट इंडेफिनेट टेंस, आज इस वीडियो में मैं आपको सिंपल पास्टेंस क्लियर कर रही हो, के स्टूडेंट्स, अप इस इस में कनक्फिनेट्स होते हैं, तो चलते हैं पास्ट इंडेफिनेट्स पे, सबसे पहले इसका मीनिंग क्लियर कर लो, एक наст मतलब पास्ट मには किया गया कोई या Siya aqshan, जो हो चूका है, इंडेफिनेट्स में जो deffynette n ‎हीं है, ठिक है और टेंस मीं रीखने खाल, ठि लेकिन वह definite नहीं है कि उसने लिखा या नहीं लिखा तो उसे हम past indefinite tense कहते हैं अब यहां मैं आपको two example clear कर रहे हूं देखो she wash the clothes उसने कपडे धोए अब उसने कपडे धोए तो सही लेकिन यह definite नहीं है कि उसने धोए या नहीं धोए तो इसलिए यह past indefinite tense का ही example और past indefinite tense का ही other name simple past tense एक example और ले लिखते हैं you played the football तुमने football के ही ठीक है तो this is also an example of past indefinite tense अब इसमें three types के sentences आते हैं देखो first आता है affirmative sentence second आता है negative sentence और third आता है interrogative sentence ठीक है तो affirmative sentence का अभी मैंने आपको example बताए हैं ठीक है plus work की second form and plus object ब्यान रखना के हम past indefinite tense में work की second form ही लेखते हैं ठीक है तो यह structure हमारा affirmative sentence का है जैसे देखो यहाँ पर मैंने दूए example यह थे firstly subject then work की second form and then object ठीक है तो यह structure है past indefinite tense में affirmative sentences ठीक है clear है आपको आप चलते है negative sentences में सबसे पहले negative sentences का structure जो है वो clear करे हो firstly plus work की first form and plus object यह ध्यान रखना कि negative sentences में हम work की first form यूज करते हैं और ऐसे interrogative sentences में भी हम work की first form यूज करते हैं अब इसके भी मैं आपको दो example बता रहे हूं देखो जैसे he did not write a letter उसने letter नहीं लिखा ठीक है तो यहाँ ध्यान दो subject plus did not plus work की first form and then okay जैसा मैंने आपको structure में भी बता रहा है तो कई बच्चे इसमें भी confused हो जाते हैं कि simple sentences में second form यूज होती है बत कि लिए कि interrogative और negative में हम work की first form यूज करते हैं क्योंकि आपने did not का use कर लिया एक और example ले देखो जैसे you did not read a book ठीक है तुमने book नहीं पढ़ी यहाँ भी देखो हमने रीड की first form यूज किया तो यह negative sentences के दो एक्जामपन है अब चलते हैं interrogative sentences के इसका structure देखो मैं clear कर रहे हूं firstly हम लगाएंगे did plus subject plus अगर हमें not लगाना हो तो plus work की first form and plus object अब इसके भी example ले रहते हैं देखो जैसे did I play badminton ठीक है और last में जो है question मार पाएगा क्योंकि यह interrogative sentences है जिसमें हम question put करते हैं एक और example यह जैसे did she not write a book ठीक है तो इसमें भी आपने notice किया होगा कि did के साथ हमने first form का use किया है यहां not का use निया बट यहां पे not का use किया गया बट last में हमने interrogative sign का use किया है ठीक है तो यह affirmative sentences negative and interrogating मैंने आपको clear कर दिये और यह simple past tense के rules मैंने आपको बता दिया I hope आपको अच्छी समझ आ गए होगे अगर यह video अच्छी लगी तो please like share comment करना ना बूले और जो भी मेरे चैनल के लिए प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल Okay thank you